नमस्कार, मैं हूं सुनील यादव और आपका स्वागत है गुरुग्राम के अपने पहले web news channel में, जहां दिखाई जाती हैं खबरें आपके शहर की। बहादुरी के आगे बड़ी बड़ी ताकतें हार मान जाती है। ऐसा ही कुछ हुआ गुरुग्राम के अशोक विहार फेज 3 इलाके में, जब दो हथियारबंद नकाबपोश बदमाश एक जूलरी शॉप में घुसे और पिस्टल की नोक पर जूलर से पैसे और गहने की डिमांड करने लगे। लेकिन जूलर ने बहादुरी दिखाई और बदमाश जूलर की बहादुरी देख ऐसे डरे कि गिरते पड़ते भाग खड़े हुए। पूरी घटना जूलरी शॉप में लगे सीसीटीवी कैमरों में कैद हो गई, जिसके आधार पर पुलिस अब मामले की जांच कर रही है। दरअसल बीते मंगलवार की शाम करीब पौने पांच बजे गुरुग्राम के अशोक विहार में देव ज्वेलर्स की शॉप पर मास्क लगाए दो युवक आए और सोने की चैन बनवाने के लिए जूलर को बोलने लगे। इतने में ही एक बदमाश ने पिस्टल निकाल ली और जूलर को गन पॉइंट पर लेकर गहने और पैसे मांगने लगा, लेकिन जूलर ने हिम्मत दिखाई और शोर मचा दिया। बस फिर क्या था, बदमाश जूलर की इस बहादुरी के आगे नतमस्तक हो गए और शॉप से भाग खड़े हुए।
कैसे घटना घटी?
कल पाँच पाँच बजकर बारह मिनट में हुआ था ये।
अच्छा, फिर कैसे आप अकेले थे, क्या हुआ था? पूरी घटना बताओ।
मैं मैं अकेला था इस टाइम पाँच बज के बारह मिनट में। तब दो बंदे आया है और आके बोला है कि ऐसे गले का चेन दिखाया कि ऐसे बन जाएगा, तो मैंने कहा हाँ बन जाएगा। तो इसी तरह बात होते होते हाँ ऐसे रेट पूछा, ऐसे इसी तरह होते होते एक बड़ा वाला आदमी था जो आके मेरा यहाँ पे गन रख के पूछा कि चुपचाप हो जा नहीं तो चला देंगे। बस इसी तरह उन्हें मेरा मुंह दबा के रखा था और इसी तरह मुंह दबा के मैं ज़ोर से चिल्लाया था और डर से वो भाग गया। वो ऐसे मुंह दबा के रखा था ये, मैं ऐसे मोबाइल रख के फिर जो उनके हाथ से ही मैं ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगा, तब जाके वो पीछे करके ऐसे करके गन चला के चला गया।
मुंह से।
वो दर्जे पे के गिर भी गया था वो।
जूलर की बहादुरी से बदमाश इतने घबरा गए कि उन्होंने हड़बड़ी में गोली चला दी, जो कि काउंटर में लगी। डरे हुए बदमाश अपना मोबाइल फोन भी वहीं छोड़कर भाग गए। जब जूलर ने शोर मचाया तो बदमाश डर गए और शॉप से बाहर निकलते ही एक बदमाश जमीन पर धड़ाम से जा गिरा। फिर उठकर वहां से दोनों भाग गए। मामले की जानकारी पुलिस को दी। सूचना मिलते ही सेक्टर 5 थाने की पुलिस आला अधिकारियों समेत मौके पर पहुंची और अज्ञात के खिलाफ केस दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।
इसमें दो लड़के आए थे, उन्होंने अटेम्प्ट किया था इस तरह का और वहाँ पे फायर भी करके गए हैं और उसको लेके हमने केस रजिस्टर कर लिया है और इन्वेस्टिगेशन की जा रही है। कुछ अहम सुराग हमें हाथ लगे हैं और मुझे उम्मीद है बहुत जल्द हम इन लड़कों को अरेस्ट कर लेंगे।
जूलरी शॉप पर लगे सीसीटीवी कैमरों में बदमाशों का हुलिया साफ नजर आ रहा है, जिस वजह से दोनों ही जल्द police की गिरफ्त में होंगे। लेकिन police ज्वेलर शॉप से सीसीटीवी कैमरों के डीवीआर को अपने साथ ले गई, जिस वजह से अब ज्वेलरी शॉप की सुरक्षा को भी खतरा है। आपको हमारी खबर कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आप हमारी इस खबर को हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें। अगर आप हमारे youtube channel पर इस खबर को देख रहे हैं तो हमारी youtube channel को सब्सक्राइब भी करें। नमस्कार।